Hello friends, today topic is nitrogen cycle and I am Mr. Meraj sir and you are watching my channel Science Earth India. So friends, there are 78% nitrogen in our atmospheric यानी कि एटमॉस्फेयर राइट्स। और ये जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन होता है ये प्लांट यानी कि प्लांट टू एनिमल और एनिमल टू सॉइल और सॉइल टू फिर एटमॉस्फेयर में ये रिटर्न वापस आ जाता है। इसमें कुछ साइक्लिक प्रोसेस होता है, आइए इसको हम समझने का जो है कि प्रयास करते हैं। जैसे कि हम देख सकते हैं फ्रेंड कि यहाँ पर ये जो एटमॉस्फेरिक जो नाइट्रोजन है, ये जो होता है एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन, ये यहाँ पे हम देख सकते हैं ये प्लांट की जड़ों के पास जाता है। और यहाँ पे ये लेग्यूम प्लांट होते हैं यानी कि जो दाल वाले पौधे होते हैं उनकी जड़ों में एक ग्लैंड पाया जाता है यानी कि राइजोबियम ग्लैंड पाया जाता है। इनमें राइजोबियम नामक ये बैक्टीरिया होते हैं और ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होते हैं। राइट्स, आइए हम देख सकते हैं ये नाइट्रोजन फिक्सिंग जो बैक्टीरिया हैं राइट्स, ये अमोनिया प्रोसेस के द्वारा नाइट्रोजन को अमोनिया में कन्वर्ट कर देते हैं। यानी कि ये फार्मूला दिया है N H four, N H four plus ion में ये कन्वर्ट कर देते हैं। फिर उसके बाद कुछ और नाइट नाइट्री फिक्सिंग जो बैक्टीरिया होते हैं, ये तो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया हो गए। फिर उसके बाद नाइट्री फिक्सिंग बैक्टीरिया होते हैं, ये नाइट्रिफिकेशन के द्वारा ये इस अमोनिया को ये नाइट्राइट में कन्वर्ट कर देते हैं। यानी कि यहाँ पे ये फार्मूला दिया है N O two minus ion में कन्वर्ट कर देते हैं। फिर उसके बाद नाइट्री फिक्सिंग बैक्टीरिया कुछ और होते हैं जो इस नाइट्राइट को नाइट्रेट में कन्वर्ट कर देते हैं। अब ये जो नाइट्रेट होता है एसिमिलेशन प्रोसेस के द्वारा मिट्टी में जो है वह मिल जाता है। अब जब पानी यानी कि जो पौधे होते हैं वे अपनी जड़ों के द्वारा वाटर को यानी कि पानी को अपने बॉडी के अंदर लेते हैं, तो ये घुला हुआ जो नाइट्रेट है ये पानी के द्वारा पौधों के बॉडी के अंदर चला जाता है और पौधे उस नाइट्रेट से प्रोटीन का निर्माण करते हैं। राइट्स, अब इस प्लांट को एनिमल खाएगा, फिर एनिमल के बॉडी से जो एक्सक्रेटा निकलेगा या एनिमल का जब बॉडी डेड हो जाएगा तो उसके ऊपर लग जाएंगे डीकम्पोजर यानी कि बैक्टीरिया और फंजाई, और ये एक प्रकार के एंजाइम छोड़ेंगे जिससे, जिससे इसके बॉडी से राइट्स अमोनिया रिलीज होगा। फिर ये अमोनिया को नाइट्रिफिकेशन यानी कि नाइट्री फिक्सिंग बैक्टीरिया नाइट्रिफिकेशन के द्वारा नाइट्राइट्स में कन्वर्ट करेंगे। फिर उसके बाद नाइट्रीफिक्सिंग बैक्टीरिया के द्वारा इस नाइट्राइट्स को नाइट्रेट में कन्वर्ट किया जाएगा। फिर इसको मिट्टी में एसिमिलेशन प्रोसेस के द्वारा मिलाया जाएगा। फिर पौधे पानी को अपने बॉडी के अंदर लेंगे तो मिट्टी से यानी कि पानी में ये नाइट्रेट घुल जाएगा, सॉल्युबल हो जाएगा और पौधे फिर इस नाइट्रेट को लेकर प्रोटीन का फॉर्मेशन कर देंगे, फिर उनको एनिमल खाएंगे, फिर ये प्रोसेस बार बार चलता रहेगा। राइट्स, अब यहाँ देख लेते हैं फ्रेंड्स, अगर फिर ये एनिमल खाता है और एनिमल के बॉडी पर या एनिमल के एक्सक्रेटा पर ये डिकम्पोजिशन प्रोसेस होता है और जिससे ये अमोनिया का फॉर्मेशन होता है, या हम कह सकते हैं कि पौधों के जो जड़ों में ये नाइट्रो यानी कि हम कह सकते हैं कि जो राइजोबियम बैक्टीरिया हैं ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को राइट्स ये अमोनियाफिकेशन के द्वारा राइट्स ये नाइट्राइट्स में कन्वर्ट करते हैं। जब नाइट्राइट से राइट्स ये डिकम्पोजिशन भी होगा तभी ये अमोनिया बनेगा और ये नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया जो होते हैं ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को भी अमोनिया में कन्वर्ट करते हैं। जब ये नाइट्राइट्स में कन्वर्ट होता है नाइट्रिफिकेशन के द्वारा, फिर उसके बाद नाइट्रिफिक्सिंग जो बैक्टीरिया हैं जब इसे नाइट्रेट्स में बनाते हैं तो यहाँ पर कुछ और बैक्टीरिया होते हैं जिसे हम डी नाइट्रीफिक्सिंग बैक्टीरिया कहते हैं। ये बैक्टीरिया फिर इस नाइट्रेट को राइट्स अगर ये बैक्टीरिया के संपर्क में ये नाइट्रेट आता है, राइट्स नाइट्रेट जो है इस बैक्टीरिया के डी नाइट्रीफिक्सिंग बैक्टीरिया के संपर्क में आता है तो इसको फिर ये एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन के रूप में रिलीज कर देते हैं। अगर इस डी नाइट्रीफिक्सिंग के संपर्क में यह नाइट्रेट नहीं आता है तो ये एसिमिलेशन हो जाता है सॉइल में, फिर पौधों में जाकर प्रोटीन का फॉर्मेशन करता है। राइट्स, अब कुछ और प्रोसेस है जिसके द्वारा राइट्स ये नाइट्रेट बनता है, यानी कि बादलों में हम कह सकते हैं फ्रेंड्स लाइटिंग का प्रोसेस यानी कि बिजली का तड़कना अगर ये प्रोसेस होता है राइट्स, तो फ्रेंड्स उस समय जो एटमॉस्फेरिक जो नाइट्रोजन है ये टूट जाते हैं और टूट कर ये आ जाते हैं पानी के साथ मिट्टी में नाइट्रेट के रूप में, फिर यह पानी में मिलकर पानी में घुलकर पौधों के द्वारा राइट्स उनकी जड़ों के द्वारा पौधों की बॉडी में जाकर प्रोटीन का फॉर्मेशन करते हैं, फिर यह प्रोटीन को पौधे खाते हैं राइट्स, फिर ये प्रोसेस बार बार चलता रहता है राइट्स। इसे ही हम कहते हैं friends nitrogen cycle. I hope यह टॉपिक आपको समझ में आया होगा राइट्स। ऐसे ही टॉपिक को समझने के लिए हमारे साइंस अर्थ इंडिया चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। आज के लिए बस इतना ही। Bye bye friends.